नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा।
और मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। किसान आंदोलन में किसान नेताओं के बीच फूट पड़ गई है। आपको बता दें कि किसान मजदूर संगठन और भारतीय किसान यूनियन भानु ने अपने आप को किसान आंदोलन से अलग कर लिया है। उन्होंने कहा है कि अब वो आंदोलन का हिस्सा नहीं है। यह बहुत बड़ी खबर है क्योंकि अब जिस तरीके से किसान आंदोलन आगे जाने वाला है उस पर सवालिया निशान बन गया है। क्या यह आंदोलन खत्म हो जाएगा? क्या आंदोलन की तस्वीर यहीं तक थी? आगे जो संसद मार्च की जो बात की जा रही थी अब उसका भविष्य क्या होगा? सवाल कई, जवाब अभी किसी के पास नहीं है क्योंकि जवाब अब समय देगा। लेकिन इसी के साथ जो आरोप लगाए गए वो बहुत गंभीर हो जाते हैं क्योंकि किसान मजदूर संगठन के किसान नेता VM Singh ने जानकारी देते हुए बताया कि इसमें सीधे सीधे rakesh tikait इसके जिम्मेदार हैं। उन्होंने कहा कि rakesh tikait ने तय रूट का पालन न करते हुए अलग रूटों का इस्तेमाल किया, जिसके चलते हिंसा भड़की और जिसके चलते ये पूरी अराजकता हुई। वहीं आपको बता दें कि जो दूसरे किसान संगठन हैं उन्होंने भी एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप शुरू कर दिए हैं। इस बीच जो सबसे अहम सवाल खड़ा होता है वो ये है कि क्या व्यवस्थाओं की कमी थी, वो ये है क्या गाइडेंस की कमी थी, वो ये है कि क्या नेतृत्व की कमी थी। सवालों के बीच जो सबसे सटीक जवाब निकल कर आ रहा है वो ये है कि किसी की भी कमी रही हो, चाहे सरकार की, चाहे किसानों की, चाहे पुलिस की, लेकिन नुकसान देश का हुआ, कलंक देश पर लगा। गणतंत्र दिवस के मौके पर जो कुछ हुआ वो गद्दार कहलाएंगे, देश के गद्दार कहलाएंगे। लेकिन तस्वीरों के लिहाज से हम जब समझते हैं तो यह हमारे देश की काल, जो किसको काल बोलते हैं, जो हमारे देश का काला दिन है, और ये जो काल की तरीके जो तस्वीरें सामने आई हैं, इससे देश को जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई आने वाले समय में कर पाना बहुत मुश्किल रहेगा।
हम्म बिल्कुल।
लेकिन जिस तरीके से प्रद्युम्न इन संगठनों ने अपने आप को अलग कर दिया, इसको क्या समझा जाए?
हम्म
आंदोलन खत्म होगा, फूट पड़ चुकी है, यही तो सरकार चाहती थी।
हम्म बिल्कुल, जिस तरीके से आप जानकारी दे रहे हैं ऐसे में सवाल कई हैं लेकिन जवाब एक भी नहीं है और जवाब देने की हिम्मत यहाँ पर कोई नहीं रख पा रहा है, क्योंकि जब इस 26 जनवरी से पहले तो बहुत जवाब दिए गए, बहुत सवाल पूछे गए, जवाब भी मिले। rakesh tikait ने तमाम तरीके की बातें करी। अभी उनका बयान यहाँ पर सामने आता है कि मैं, मैं मेरा जो बयान था डंडे को लेकर वो तो ये था कि हमें झंडा अपना बांधना था, लेकिन वो अब असलियत तो सबके सामने हर कोई जानता है। तो सवाल कई हैं जिस तरीके से आप बता रहे हैं, लेकिन जवाब देने की हिम्मत अब कोई नहीं कर पा रहा है। जिस तरीके से आपने बताया कि फूट डल गई है, तो जब किसी चीज में फूट पड़ जाती है तो वो जो मजबूती है, जो मुट्ठी थी, वो अब खुल रही है धीमे धीमे करके। दो संगठन है वो अब अलग हो चुके हैं, तो यानी कि अब पांच उंगली के एज एन एग्जाम्पल के तौर पर लेकर चले, इसमें से दो चले गए, बचे तीन। जब आपके पास तीन बचे हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ी कमजोरी यहां पर आई है, जो मजबूती पहले थी उसमें कमजोरी यहां पर देखने को मिली है। ऐसे में साफ तौर पर rakesh tikait के ऊपर ये आरोप लगते हैं, जहां पर VM Singh ने ये आरोप लगाए हैं कि जो तय रूट था उस रूट पर जो निर्धारित किया गया था वहां ना जाते हुए अपने रूट अलग बनाए गए, तो ये पहले से प्री प्लान था। तमाम तरीके के आरोप प्रत्यारोप का दौर आप देखने को मिलेगा। लेकिन अब किसान आंदोलन का भविष्य जो साठ दिन करीब करीब से ऊपर ही हो गया है, सरकार उसको हिला नहीं पाई, लेकिन जब आपस में फूट पड़ती है तो बड़े से बड़ा आंदोलन बिखर जाता है। तो वही स्थिति अब यहाँ पर हो रही है। अभी दो संगठन है, आने वाले समय में अभी ऐसे और संगठन यहाँ पर निकल के सामने आएंगे जो अलग होना चाहेंगे और अलग हो भी जाएंगे।
जी बिल्कुल, और जो हिंसा हुई उसकी जवाबदेही यहां पर सीधे किसान नेताओं की है, क्योंकि किसान नेताओं ने दिल्ली पुलिस के साथ वार्ता की थी। दिल्ली पुलिस के साथ उन्होंने एक हस्ताक्षर किए थे। उन्होंने कहा था कि जो भी ट्रैक्टर रैली होगी, जो ट्रैक्टर की परेड होगी, उसमें व्यवस्थाओं की गारंटी उनकी है, किसी भी तरीके की अराजकता नहीं होगी। इन तमाम बातों को लेकर उन्होंने हस्ताक्षर किए थे, लेकिन अब दिल्ली पुलिस भी पीछे हटने वाली नहीं है। दिल्ली पुलिस ने साफ किया है कि जिन जिन किसान नेताओं के साथ वार्ता हुई थी, जिन जिन किसान नेताओं ने हस्ताक्षर कर इस चीज की गारंटी ली थी कि यहां पर अराजकता का माहौल नहीं होगा, सारी चीजें व्यवस्थित ढंग से की जाएंगी, अब उन किसान नेताओं पर एफआईआर होगी और यह सिलसिला शुरू हो चुका है। आपको बता दूं कि rakesh tikait के ऊपर गाजीपुर बॉर्डर के पास थाने में एफआईआर लिखी जा चुकी है। इसी के साथ बाकी तमाम किसान नेताओं के ऊपर भी एफआईआर का सिलसिला जो है, सिलसिला जिसको बोलेंगे, वो शुरू हो चुका है। ये होना भी चाहिए, क्योंकि अगर आप किसी चीज पर गणतंत्र दिवस का बहुत बड़ा मौका, क्योंकि अब लोग कह रहे हैं, जनता जवाब मांग रही है, जनता कह रही है कि गणतंत्र दिवस के जैसे मौके पर अगर आप चीजें संभाल नहीं सकते थे तो इसकी अनुमति क्यों दी गई। दिल्ली पुलिस कह रही है अनुमति नहीं दी जा रही थी, लेकिन किसान नेताओं के दबाव के चलते उनसे हस्ताक्षर किए गए, उनकी गारंटी, उनकी बात की बात पर यह अनुमति दी गई। लेकिन जो कुछ गणतंत्र दिवस पर हुआ उससे तस्वीरें कहीं ना कहीं खराब होती हैं। पूरा देश देखने को बैठा था कि हम शौर्य की तस्वीरें देखेंगे, पूरा देश देखने के लिए बैठा था कि हम वो तस्वीरें देखेंगे जहां हमारे जवानों ने आहुति दी अपनी जान की, उनकी तस्वीरें हम देखेंगे, उनको किस तरीके से उनके आगे की जो उनकी फैमिली है, उनके परिजन जो है उनको सम्मानित किया जाएगा, जो बाकी और जो लोग हैं उनको सम्मान किया जाएगा, उनका सम्मान कर उनको सम्मानित किया जाएगा। लेकिन तस्वीरें उलट, तस्वीरें क्या, तस्वीरें हिंसा की, तस्वीरें क्या, तस्वीरें पथराव की। ये देश नहीं देखना चाहता था। एक गणतंत्र दिवस के मौके पर जो कि एक नेशनल पर्व हो, वहां पर इस तरीके की तस्वीरें शर्मनाक हैं। और ये शर्मसार कर देने वाली तस्वीरें आई दिल्ली से, जो दिल्ली का दिल है, और दिल्ली के दिल में घुसकर आईटीओ में मने जिस तरीके की जो हरकतें हुई वो शर्मनाक रही और ये पूरे देश ने देखा। लाल किले पर चढ़ गए, लाल किले पर चढ़कर अपना झंडा लगा दिया। इसकी हिम्मत कहां से आई? किसान कह रहे हैं कि ये उनके लोग हैं, वो कह रहे हैं ये किसानों के लोग हैं, लेकिन जनता पूछ रही है कौन लोग हैं। इन पर एफआईआर होनी चाहिए, इनको जेल में डाल देना चाहिए और इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन सवाल वहीं से एक निकलकर सामने आता है कि जब हिम्मत ही नहीं थी, जब इतना तजुर्बा ही नहीं था कि इतना बड़ा आंदोलन कैसे लीड किया जाएगा, जब आपके पास जो उसको रोड मैप बोलते हैं, जब रोड मैप ही नहीं था तो किसान नेताओं ने फिर हामी क्यों भरी, और हामी भरी तो फिर उसको पूरा क्यों नहीं कर पाए, और जब पूरा नहीं कर पाए तो जिम्मेदारी क्यों नहीं ले रहे, और जिम्मेदारी नहीं ले रहे तो ऐसे में एफआईआर भी होंगी, ऐसे में सख्त से सख्त कार्रवाई भी होंगी और गणतंत्र के गद्दारों को सजा भी दी जाएगी।
हम्म।
इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती, कोई if and but नहीं हो सकता, क्योंकि आप कुछ भी कर सकते हैं प्रद्युम्न, लेकिन देश की जो अस्मिता है उसके साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते।
हम्म। बिल्कुल।
आप लाल किला, जहां पर 15 अगस्त के दिन आप देखते होंगे प्रद्युम्न, 15 अगस्त के दिन जहां पर प्रधानमंत्री तिरंगा फहराते हैं, वहां पर चढ़कर आप अपना झंडा लगाएंगे।
हम्म। हम्म।
इस तरह की अराजकता, मतलब इतनी हिम्मत, अगर इतनी हिम्मत है तो फिर देशद्रोह का कानून झेलिए, इतनी हिम्मत है तो फिर राजद्रोह का कानून झेलिए, अगर इतनी हिम्मत नहीं है तो फिर आंदोलन से किनारा करिए, क्योंकि आंदोलन की आड़ में देशद्रोह तो नहीं होने दिया जाएगा, आंदोलन की आड़ में ये जो सम, जो असामाजिक चीजें हैं ये तो नहीं होने दी जाएंगी। क्योंकि आप किसान हो सकते हैं, लेकिन किसान होने के नाते आपको ये गारंटी नहीं मिल जाती कि आप किसान हैं तो आप सरेराह गुंडई करेंगे, आप किसान हैं तो आप किसी का मर्डर कर देंगे, क्योंकि किसान भी इस देश का नागरिक है, हम भी इस देश के नागरिक हैं और पुलिस भी इस देश की नागरिक है और सबको जो राइट्स हैं वो समान मिले हुए हैं।
हम्म।
लेकिन जो दो संगठन जिन्होंने अपने आप को किनारा किया है, उन्होंने साफ किया है कि आंदोलन भटक चुका है, आंदोलन दिशाहीन हो गया है, क्योंकि आंदोलन में हिंसा की जगह कहीं नहीं होती। हम पहले दिन से प्रद्युम्न ये बातें कहते आ रहे थे कि जिस आंदोलन में हिंसा की जगह हो जाती है उस आंदोलन की कमर टूटने में समय नहीं लगता, लेकिन इस आंदोलन की कमर टूटती सी नजर आ रही है।
हम्म।
जिस तरीके से दो गुटों ने अपने आप को अलग किनारे किया है, अब समय बताएगा, कल परसों नरसों समय बताएगा कि और कितने गुट अलग होते हैं, क्योंकि इसी तरह से अगर गुट अलग होते गए तो आंदोलन बचेगा ही क्या, और आंदोलन जब बचेगा ही नहीं तो इसमें जीत कहीं ना कहीं सरकार की होती नजर आती है।
हम्म।
लेकिन इसमें सवाल और जवाब जो लगातार जो चल रही हैं, जो कहानियां चल रही हैं, जो तमाम दावे और जो तमाम जो चीजें चल रही हैं, जो दिल्ली पुलिस कह रही है कि धोखा दिया है किसान नेताओं ने, इस बीच एक जो चीज निकलकर सामने आती है वो ये है कि अगर बस का नहीं था, अगर कर नहीं सकते थे तो इतने बड़े आंदोलन के लिए आप अनुमति मांगने गए ही क्यों? अगर कर नहीं सकते थे तो ट्रैक्टर परेड निकालने से पहले आप अनुमति मांगने गए ही क्यों?
हम्म।
आपने क्यों हस्ताक्षर किए? आपने क्यों देश को जलने दिया? आपने क्यों वो तस्वीरें सामने आने दी? लेकिन इन सवालों के बीच प्रद्युम्न, जो तस्वीरें देश ने देखी, वो तस्वीरें आप किस तरह से उनको देखते हैं, कितनी गलत हो सकती है?
हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से जो तस्वीरें सामने आई हैं, देश की गरिमा को चूर चूर करके रख दिया ऐसे उग्रवादियों ने। ऐसे अब क्या बोला जाए इनके बारे में समझ में नहीं आता, क्योंकि ये किसान तो हो नहीं सकते। किसान इतना शांत स्वभाव का होता है जिसको सिर्फ अपनी खेती से मतलब होता है, लेकिन किसान की आड़ में ये लोग सामने आए हैं, इस तरीके की हरकत की गई है। 26 जनवरी को शौर्य की गाथा देखने के लिए लोग जाते हैं, टीवी खोलते हैं, देखते हैं, लेकिन जब देखते क्या है कि इस तरीके की तस्वीर है जहां पर किसी को मारा जा रहा है, पुलिसकर्मियों को नहीं बख्शा जा रहा है, पुलिसकर्मियों के ऊपर तलवार चलाई जा रही है, डंडे चलाए जा रहे हैं, लकड़ी के नहीं लोहे की सरिया मारी जा रही है जिससे पुलिसकर्मी की मौत हो जाए। क्यों? भीड़ पर कोई एक्शन नहीं होता है। ये सोच पहले थी, लेकिन ये सोच अब गलत कर दी है दिल्ली पुलिस ने, क्योंकि भीड़ के जो लोग थे और जो भीड़ में इस तरीके की हरकतों को अंजाम दे रहे थे, सीसीटीवी फुटेज में वो लोग कैद हो गए हैं, मीडिया की फुटेज में वो कैद हुए हैं, उनको ढूंढा जा रहा है, उनकी पहचान की जा रही है, उनको सजा दी जाएगी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल तो ये हो जाता है कि छब्बीस जनवरी की जो परेड होती है, हमारा इतना बड़ा दिन है हिंदुस्तान का, वो दिन सिर्फ हिंदुस्तान के लिए नहीं है, वो दिन पूरे दुनिया के लिए है। दुनिया की नजरें रहती हैं 26 जनवरी को भारत के ऊपर। अब दुनिया ने ये तस्वीरें भी देखी हैं भारत की कि वहाँ के लोग कैसे हैं, वहाँ के जनता कैसी है, किसान जो अन्नदाता कहा जाता, अन्नदाता ने क्या किया है 26 जनवरी को। ऐसे में अभी आपने जिक्र किया कि लाल किले पे अपना झंडा फहरा दिया। Deep Sidhu नाम का एक पंजाबी गायक है, वो अपने Facebook पर जाके ये बोलता है कि लोकतांत्रिक अधिकार के तहत मैंने वहां पर झंडा फहराया है और हमने भारत का झंडा नहीं हटाया, लेकिन भारत के झंडे के बगल में अपना झंडा फहराया। तो आप हिम्मत देखिए, एक वो देखिए हिम्मत कितनी है कि Facebook पर आके और खुलेआम ये चीज बताई जा रही है, कोई डर नहीं है कि पुलिस गिरफ्तार करेगी नहीं करेगी, कोई परवाह नहीं है। ऐसे में किसानों ने, किसान की जो नेता है, जब वो दिल्ली पुलिस के पास जाते हैं, उनको अपना आश्वासन देते हैं, भरोसा दिलवाते हैं कि किसान रैली होगी। और आश्वासन किस तरीके से दिया जाता है कि क्या किसान 26 जनवरी वाले दिन अपने देश का झंडा नहीं फहरा सकते, ये बोला गया था। लेकिन ये नहीं बोला गया था कि किसान इतने उग्र हो जाएंगे कि पुलिस वालों के सिर फोड़ेंगे, बसें तोड़ देंगे, बीच रोड पर स्टंट करेंगे खुलेआम। सबसे बड़ा सवाल ये है कि जिस तरीके से आपने भी बताया, सवाल ये उठेगा और उठना लाजमी इसलिए हो जाता है कि जब एप्लीकेशन दी गई, मांगी गई परमिशन, परमिशन मिली भी, भरोसे पे परमिशन दी, लेकिन किसान नेता अपनी बातों से मुकर गए। इतने बड़े किसान आंदोलन को जब किसान नेता लीड करते हैं तो ऐसे में किसी एक शख्स की ऐसी हिम्मत कैसे हो जाती है कि वो इतने बड़े लोगों को, क्योंकि Deep Sidhu के ऊपर ही आरोप लगाया जा रहा है कि भड़काया गया है किसानों को, जब तक किसान नेता नहीं चाहेंगे तो किसान भड़क कैसे जाएंगे? आप बताइए।
जी बिल्कुल, इस पर जवाबदेही कहीं ना कहीं किसान नेताओं की बनती है, क्योंकि वो इस आंदोलन को लीड कर रहे थे।
बिल्कुल।
देश का प्रेम जो था वो 26 जनवरी से पहले और 26 जनवरी के बाद जो प्रेम का जो ग्राफ उसको समझ लीजिए वो अप डाउन बहुत हाई लेवल पे देखा गया है।
हम्म।
परसों तक जितना उनके लिए प्रेम था, जितनी संवेदनाएं थी, जितनी सिंपथी थी, वो अब कहीं ना कहीं डाउन होती नजर आ रही है।
बिल्कुल।
आपको बता दें प्रद्युम्न, जब ट्रैक्टर परेड जब निकली थी गाजीपुर बॉर्डर से, उसके आगे जब बढ़ रही थी, तब तमाम रास्तों में दिल्ली वासी फूल लेकर फूल वर्षा कर रहे थे, उनके ऊपर पुष्प वर्षा की जा रही थी, उनका स्वागत किया जा रहा था, तालियां बजाई जा रही थी और कहा जा रहा था हम किसानों के साथ हैं।
हम्म।
दिल्ली वासियों ने पुष्प वर्षा की और उन्होंने बदले में क्या दिया? उन्होंने बदले में दिया कि आम लोगों की गाड़ियों में तोड़फोड़ की गई, आम दिल्ली वासियों की गाड़ियों में तोड़फोड़ की गई। इसके साथ ही दिल्ली का जो आम नागरिक जिन बसों में सफर करता है प्रद्युम्न, उन बसों में तोड़फोड़ की गई, उनके शीशे फोड़ दिए गए, क्योंकि वो जो डीटीसी की आप बसें देखते हैं हरी लाल, वो किसी सरकार की बसें नहीं, उनमें आम नागरिक सफर करता है। उन बसों में किसानों ने तोड़फोड़ की। यहां पर तथाकथित किसान कहना चाहूंगा, उन्होंने बसों में तोड़फोड़ की जिनमें दिल्ली वासी सफर करते हैं, वही दिल्ली वासी जो आपके ऊपर पुष्प वर्षा कर रहे थे। अब उनके मन में आपके लिए क्या प्रेम होगा कि जिनके ऊपर हम पुष्प वर्षा कर रहे हैं वही पलट कर वही पुष्पों का जो जवाब है वो पत्थर के रूप में हमें दे रहा है। इस तरीके की संवेदनहीनता, इस तरीके का जो उग्र प्रदर्शन था आपका जायज था। आप उग्र प्रदर्शन कर रहे थे, आप सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते, आपका एनर्जी लेवल अप हो जाना चाहिए था, लेकिन उसके बदले में आपने क्या किया?
हम्म।
आपने वहां पर जाकर जवानों के ऊपर हमला बोल दिया, आपने वहां पर जाकर पुलिस वालों को डंडे से पीटा, आपने लाल किले के प्राचीर पर चढ़ गए, आपने लाल किले में जाकर अपना झंडा फहरा दिया। इस तरह की हरकतें। उसके बाद मैं तो इतना ही समझता हूं प्रद्युम्न कि जिस तरीके से किसान मजदूर संगठन जो है और दूसरी तरफ भारतीय किसान यूनियन भानु, इन्होंने जो संगठन से अपने हाथ खींचे हैं वो मैं सही फैसला ठहराता हूं, क्योंकि हम हर चीज पर सबसे पहले तो मानवता आ जाती है, मानवता के आधार पर ही, क्योंकि कानून वापस होते हैं नहीं होते हैं वो एक अलग चीज है, वो राजनीति का भी मुद्दा है, वो अपने अपने अलग अलग एजेंडों के हिसाब से अलग अलग मुद्दा हो जाता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन जहां बात हिंसा की आ जाए उस आंदोलन को समाप्त हो जाना चाहिए, जहां बात हिंसा की आ जाए उसकी तमाम चीजों को कुचल देना चाहिए, क्योंकि हिंसा की लोकतंत्र में कोई जगह नहीं होती, क्योंकि ये जो तंत्र है ये लोक के लिए बना है, ये लोक के लिए तंत्र बनाया गया है, इस तंत्र के लिए लोक नहीं है। इस चीज को समझना बहुत जरूरी है। तो अगर किसानों की बात जब तक होती है तब तक हर भारत का जितने एक एक नागरिक जो है वो किसानों के साथ खड़ा है, क्योंकि वो अन्नदाता है। लेकिन जहां किसान ऐसी हरकतें करेंगे वहां एक एक नागरिक उनके खिलाफ भी खड़ा है, क्योंकि आप सिर्फ किसान होने की आड़ में आप अराजकता नहीं फैला सकते, आप सिर्फ किसान होने की आड़ में इस देश में हंगामा नहीं काट सकते, आप सिर्फ किसान होने की आड़ में इस देश को नुकसान नहीं पहुंचा सकते, आप सिर्फ किसान होने की आड़ में इस देश पर कलंक नहीं लगा सकते। क्योंकि अगर आप इस देश के सच्चे देशभक्त हैं तो आप चाहे किसान हो, चाहे पुलिस वाले हो, चाहे डॉक्टर हो, चाहे इंजीनियर हो, चाहे पत्रकार हो, आपका फर्ज बनता है इस देश में कुछ एड ऑन करने का, कुछ कंट्रीब्यूट करने का। लेकिन अगर आप बसें जला देते हैं, अगर आप बसों में तोड़फोड़ कर देते हैं, तो फिर आपको कोई हक नहीं होता इस देश का खुद को नागरिक बना बताने का। किसान होना तो छोड़ दीजिए, ये तो दूर की बात है। लेकिन ऐसे में जिस हिसाब से ये जो फूट पड़ी है किसानों के बीच, ये कहीं ना कहीं अच्छे और बुरे के बीच में एक रेखा खींचती है, क्योंकि जिन किसानों ने अपने आप को अलग किया है ना प्रद्युम्न, उन्होंने साफ कहा है कि किसान जो है, अब जो आंदोलन जो है ये दिशाहीन हो चुका है, क्योंकि आंदोलन जिस हिसाब से चल रहा था, शांतिपूर्ण ढंग से चल रहा था, देश का समर्थन मिल रहा था, सरकार भी बैकफुट पर आ रही थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन एक गलती, एक गलती ऐसी की कि आप किसान से होकर उपद्रवी हो गए, आप किसान से होकर उग्रवादी हो गए, आप किसान से होकर आप एक तथाकथित आपके सामने लग गया, सिर्फ एक गलती, क्योंकि हिंसा की इस देश में कोई जगह नहीं। क्यों मेरे देश में आपने ऐसा कुछ किया कि जिसकी वजह से यहां की तुलना कैपिटल हिल से की गई? आपने ऐसा कुछ क्यों किया कि आपको अब किसान कहने में भी लोग कतराते हैं, आपके आगे तथाकथित, कथित ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, आपको उपद्रवी कहा जाता है। तो ऐसे में अगर आपके लिए इन चीजों का आपके लिए अगर अल्टरनेट इस्तेमाल किया जा रहा है तो आप इस बात को समझ लीजिए कि कार्रवाई भी निश्चित होगी, आपको सबक भी सिखाया जाएगा और इस तरह की घटनाओं की भारत में कोई जगह नहीं है, कोई जगह नहीं है। इसके साथ ही जिन किसान नेताओं ने अपने आप को अलग किया है, ये बाकी किसानों के लिए भी एक आपको लगता है कि संदेश जाएगा, एक मैसेज जाएगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, मैसेज आना स्वाभाविक हो जाता है, क्योंकि जब VM Singh इस बात को कह रहे हैं कि जिस तरीके की हरकत की गई है उससे बहुत दुखी हूं और किसी को पिटवाना नहीं चाहता हूं। सबसे बड़ी बात उन्होंने ये बोली कि अपने देश को बदनाम करना नहीं चाहता। अगर VM Singh ये चीज़ पहले सोच लेते, लेकिन उनकी गलती भी नहीं है क्योंकि बड़ी ही शांति प्रिय से यह आंदोलन चल रहा था। लेकिन जब 26 जनवरी को जो का जो करामत उनके द्वारा की गई है ऐसे आंदोलनकारियों के द्वारा, प्रदर्शनकारियों के द्वारा किसान की आड़ में, वो गलत था, सरासर गलत था। सरकार बैकफुट पर आ रही थी, लेकिन अब बैकफुट छोड़िए, अब किसी फुट पर सरकार नहीं आने वाली। अगर ये किसान ये सोच रहे हैं कि अब आंदोलन हम लगातार जारी रखेंगे तो कुछ फर्क होगा, अब कुछ भी फर्क नहीं होगा। जितनी भी सहानुभूति मिल रही थी वो सब सहानुभूति अब खत्म हो चुकी है, क्योंकि जो हरकत की गई है वो हरकत नहीं भूली जाती है। वो बोलते हैं ना कि एक गलती होती है, एक गलती से इंसान की जिंदगी खत्म हो जाती है, एक गलती बहुत भारी पड़ जाती है, तो वो एक गलती इस आंदोलन को खत्म कर रही है।
बिल्कुल
आप खुद सोचिए, सिर्फ एक गलती, दो किसान संगठन अलग हो गए। अब उनको देखकर और किसान संगठनों में आ, सोचने समझने की शक्ति है वो सही तरीके से आएगी, किस तरीके की ये आंदोलन किया जा रहा है, क्या सोच है, क्या प्रभाव पड़ रहा है लोगों पर, वो अलग होंगे, तो फर्क जरूर देखने को मिलेगा। लेकिन इसमें सबसे बड़ा सवाल ये हो जाता है कि ये किया क्यों गया, क्योंकि बड़े ही शांतिप्रिय तरीके से चल रहा था। इसमें वीडियो लगातार वायरल हो रही हैं जहां पर ऐसे जो प्रदर्शनकारी हैं वो ये बोल रहे हैं कि हम प्रधानमंत्री मोदी को ये दिखाना चाहते थे और लाल किले पर अपना झंडा फहराना चाहते थे। बस ये एक जिद, ये एक जिद के कारण इतना बड़ा उपद्रव मचाया गया, इतना बड़ा हंगामा किया गया, कितने लोगों को घायल कर दिया, 300-400 पुलिसकर्मी तो कम से कम घायल बताए जा रहे हैं यहाँ पर। अभी तो न जाने ऐसे कितने होंगे जिनको थोड़ी बड़ी चोटें आई होंगी। ऐसे में सिर्फ ये जिद, तो अब इस जिद का कुछ भी फायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि 2 महीने 60 दिन से ऊपर का समय बीत चुका था। बड़ा ही बेहतरीन ये आंदोलन इनका चला, बड़ा ही शांतिप्रिय तरीके से, लेकिन जो हरकत अब दोहरा दी गई है, अब कर दी गई है, तो इसके बाद ये इसका जो रिजल्ट निकलने वाला था ना, कुछ दिन में निकलता, सरकार सोचती भी, वो रिजल्ट अब बिल्कुल भी सामने नहीं आएगा, क्योंकि सरकार ने सारी चीजें देख ली है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब ऐसे प्रदर्शन के बाद आम जन भी ये सोचेगा कि किसान बिल को अलग रखिए, लेकिन ऐसे लोगों को, ऐसे लोगों का आंदोलन स्वीकार नहीं है।
मुझे तो लगता है वार्ताओं का दौर भी कहीं ना कहीं अब इसमें लगाम लगती नजर आएगी।
बिल्कुल।
लेकिन आपने जैसा कि जिक्र किया कि Facebook लाइव करिए बताया कि मैंने अपने राइट्स का इस्तेमाल कर मैंने वहां पर झंडा फहराया, ऐसा कुछ भी लोकतांत्रिक अधिकार का इस्तेमाल किया, बिल्कुल।
हम्म। लोकतांत्रिक अधिकार। हम्म।
तो लोकतांत्रिक अधिकार को अगर यहाँ पे मैं फ्रीडम ऑफ स्पीच जिसकी बहुत बात की जाती है, आज़ादी है इस देश में, इसकी बहुत बात की जाती है, लोगों के लिए इस बात को समझना और साफ उनके दिमाग में ये चीज़ अगर हो जाए तो बहुत बेहतर है कि आज़ादी की भी सीमाएं होती हैं।
हम्म। बिल्कुल।
आज़ादी कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि आपको लोकतंत्र में इतने अधिकार दे देती हो कि आप उस लोकतंत्र पर ही चोट कर दें। आज जो आज़ादी है उसकी सीमाएं हैं। आज़ादी आपको इतनी आज़ादी नहीं दे सकती कि आप इस देश के लोकतंत्र पर चोट करें, आपकी वजह से इस देश के लोकतंत्र पर खतरा हो, क्योंकि हम दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र हैं। इसी के साथ मैं आपको एक जानकारी और दे दूं कि जिस तरीके से किसानों के बीच अब फूट पड़ने का जो सिलसिला शुरू हो चुका है, अब उस सिलसिले में कब लगाम लगेगी, कब वो शांत होगा, इसकी फिलहाल के लिए अगर प्रोबेबिलिटी मैच की जाए तो ऐसा लगता है कि जो ग्राफ है जो किसान आंदोलन का वो नीचे जा रहा है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि गाजीपुर बॉर्डर पर भी जो हम लोगों ने जाकर वहां पर ग्राउंड रिपोर्ट लेने की कोशिश की तो हमने वहां पर पाया कि किसानों की संख्या काफी कम नजर आई। तो किसानों की संख्या भी अब बॉर्डर्स पर कम नजर आ रही है। इसके साथ ही आंदोलन से कुछ बड़े किसान नेता भी अपने आप को अलग कर रहे हैं।
इसके साथ ही पूरे देश का मूड जो है उनके लिए बदल चुका है और साथ ही अब सरकार जो है वो फ्रंट फुट पर खेल रही है और किसान आंदोलन में जो तमाम किसान नेता हैं वो पीछे आ चुके हैं। इसके बीच जो सबसे बड़ी वजह है वो है क्रेडिबिलिटी की, क्योंकि जब Rakesh Tikait जो कि भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता है, जब वो मीडिया के सामने आकर कहते हैं कि दरअसल इसमें पुलिस की गलती है, दिल्ली पुलिस की गलती है, उन्होंने ही क्यों ऐसा किया कि लोगों को रास्ते भटकाए।
हम्म। बिल्कुल।
अब उनसे कोई ये जाकर पूछ ले अगर कि आप किसान नेता हैं, आपके साथ दिल्ली पुलिस ने बैठकर बात की, आपको तय रूट बताया गया था, आपको अगर उस रूट में नहीं जाने दिया जा रहा था तो आप वहीं से खड़े होकर पुलिस के आला अधिकारियों से बात कर सकते थे।
हम्म।
आपने क्यों दूसरे रूट से जाने की कोशिश की, आपने क्यों तोड़फोड़ करने की कोशिश की? लेकिन उन पर भी सवाल या निशान जो उठाया है वो उन्हीं के साथ ही किसान नेताओं ने उठा दिया है, क्योंकि जिस तरीके से आपने बताया कि किसान मजदूर संगठन के जो VM Singh जो किसान नेता हैं, उन्होंने Rakesh Tikait पर ही आरोप लगाए।
हम्म।
उन्होंने कहा कि Rakesh Tikait की वजह से ये सब कुछ हुआ, Rakesh Tikait की वजह से ही गाजीपुर से अक्षरधाम के आसपास के जो एरिया हैं उनमें हिंसा शुरू हुई। तो अगर किसान नेता ही अब आपस में लड़ चुके हैं तो सरकार के लिए इस लड़ाई से दूर से खड़े होकर मनोरंजन लेने जैसी स्थिति बन गई है। अब सरकार फ्रंट फुट पर खेलेगी। अब कानूनों को लेकर क्या होता है इस पर तो सबकी नजर बनी हुई है, लेकिन आंदोलन का भविष्य क्या है इसको लेकर भी सोचना और समझना ये सब समय के हवाले छोड़ दिया है। तो फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।